दी कॉन्सेप्चुअल IAS आप सभी का स्वागत करते हैं। ये है lecture number two D. Two D कहने का मतलब ये है कि इसके पहले हमने पेज नंबर एटलीस्ट 31 तक कवर कर लिया है। ये है पेज नंबर 32 और यहाँ से हम लेक्चर नंबर टू डी स्टार्ट करेंगे, लेक्चर नंबर टू डी, ठीक है। And before that seven lectures cover हो चुके हैं, तो आप लोग उनको जाइए दी कॉन्सेप्चुअल IAS की प्लेलिस्ट में उनको देखिए और इसके बाद इसे देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ से हमारा जो स्कीम का पोर्शन शुरू होता है, नेशनल स्कीम। लेकिन स्कीम में इम्पोर्टेंट कौन है, तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा एग्ज़ाम फोकस कर रहे हो। Because we are focusing UPPCS and BPSC, तो हम लोग यूपी और बिहार की स्कीम्स पे मेनली फोकस करेंगे एंड जो भी यूनियन गवर्नमेंट की स्कीम्स होंगी हम लोग उनको भी फोकस करेंगे, ठीक। बिकॉज यूनियन गवर्नमेंट की स्कीम किसी भी किसी भी स्टेट एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो जैसे कि ये स्कीम है सुभद्रा। अब ये सुभद्रा की स्कीम क्या है? सो ये बेसिकली वुमन को हेल्प करने के लिए स्कीम है, सुभद्रा स्कीम है, ठीक। प्राइम मिनिस्टर ने इसे लॉन्च किया और ये गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा की स्कीम है जो कि भुवनेश्वर में लॉन्च की गई। ये single largest woman centric scheme है जो कि एक लाख एक करोड़ वुमन को कवर करने के इरादे से बनाई गई है। इससे ज़्यादा इसमें कुछ जानने की आवश्यकता नहीं है, ठीक। चलो, कुछ भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये सब कुछ भी हमारे काम का नहीं है, फाइन। इनको, इनको हम फोकस नहीं करेंगे, रीज़न बिकॉज वो हमारे रिक्वायरमेंट को मैच नहीं करता है। Now AgriSure scheme, AgriSure scheme क्या है पहले हमको पता होना चाहिए और कब लॉन्च हुआ हमें पता होना चाहिए। तो इसकी डेट है 3 सितंबर 2024 और union ministry of agriculture and farmer welfare and rural development minister Shri Shivraj Singh Chauhan ने इसे लॉन्च किया था। एग्रीश्योर कहाँ पे? नई दिल-, नई दिल्ली में। अब इसका फुल फॉर्म क्या है? तो agri fund for startup and rural enterprises, ये इसका फुल फॉर्म है एग्रीश्योर का। अब ये क्या है? So it is an innovative fund which is pioneering step towards revolutionising the agriculture landscape in India. तो एक तरीके से ये फंड है, ठीक, जो इनोवेशन को प्रमोट करने के लिए खर्च किया जाएगा। कैसा इनोवेशन? उस इनोवेशन के लिए जो एग्रीकल्चर की फील्ड में किया जाए, एग्रीकल्चर की ग्रोथ के लिए किया जाए। तो इस कैपिटल का कॉर्पस है 750 करोड़, जो कि सेबी के साथ Registered category alternative investment fund के तौर पर कंट्रीब्यूशन प्राप्त करेगा, नाबार्ड से 250 करोड़ प्राप्त करेगा और 250 करोड़ बैंकों से, इंश्योरेंस कंपनी से एंड प्राइवेट इन्वेस्टर से ये प्राप्त करेगा। तो इस तरह का ये एक ब्लेंडेड फंड है। ब्लेंडेड का मतलब इसमें जो पैसे आएंगे वो कई सोर्सेज से आएंगे, जैसे कि हमने बात की सेबी द्वारा रजिस्टर्ड कैटेगरी 2 के alternative investment fund, NABARD, bank, insurance और प्राइवेट इन्वेस्टर, इन सभी की ओर से। तो ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाता है कि ये स्कीम इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसमें फंड कहाँ कहाँ से आएगा, ये दोनों बातें आपको पता होना चाहिए। चलो अब इसमें अवार्ड वगैरह दिए जाते हैं, जैसे एग्रीश्योर ग्रीनेथॉन अवार्ड। इसके अलावा ग्रीनेथॉन 12 जुलाई 2024 को लॉन्च हुआ है। इसके अलावा टॉप 3 स्टार्टअप्स जैसे कि ग्रीन सेपियो, कृषिकांति और एम्ब्रॉनिक्स, ये सिलेक्ट की गई हैं विनर के तौर पर, runner up and second runner up के तौर पर। तो ग्रीन सेपियो जो है ये अपने आप में विनर है, कृषिकांति अपने आप में फर्स्ट रनर अप है एंड एम्ब्रोनिक्स अपने आप में सेकंड रनर अप है। और ये तीन बेसिकली कंपनी हैं जो इस एग्रीश्योर अवार्ड यानी कि ग्रीनेथॉन अवार्ड की मेन विजेता या फॉलोअर्स हैं। अब नेक्स्ट स्कीम हमारी है जल जीवन मिशन के बारे में। ठीक, जल जीवन मिशन एक पुरानी स्कीम है जिसके 5 साल पूरे हो गए हैं। आपको इसमें पता क्या क्या होना चाहिए कि ये कब लॉन्च हुई थी, एक तो ये पता होना चाहिए। दूसरा, अभी चूँकि इसके 5 साल पूरे हो गए तो यहाँ से आप इसको पता लगा सकते हैं कि कब लॉन्च हुई है, कब पूरा हुआ है। तो ये इंडिपेंडेंस डे 2024 में 5 ईयर इसके पूरे हुए हैं। जल जीवन मिशन जो कि safe drinking water, safe drinking water and tap connection की हेल्प से ऑल रूरल हाउस होल्ड को 2024 के एंड तक प्रोवाइड करने की गारंटी देता है। फाइन। सो जब ये आया था तो इसने केवल तीन दशमलव दो क-, तीन करोड़ यानी कि 17% रूरल हाउस होल्ड को टैप वाटर कनेक्शन उस समय उपलब्ध था, लेकिन मिशन ने ऑल रूरल हाउस होल्ड को कवर करने की बात की, जिसमें कि एडिशनल 16 करोड़ हाउस होल्ड को टैप वाटर फैसिलिटी 2024 तक देना था। ठीक, और, और ये functionality of existing water supply system and directly benefit over 19 crore rural families. तो ये 16 करोड़ को टारगेट करता था डायरेक्टली। अब इससे क्या हो जाएगा 19, क्योंकि पहले से 3.2 करोड़ लोगों के पास गांवों में पानी के सप्लाई की अवेलेबिलिटी थी, तो टोटल 19 करोड़ परिवारों को ये कवर करता है।
ठीक है, अभी क्या क्या स्टेटस है? तो अभी ये मोर देन 15.07 करोड़ हाउस होल्ड, जो कि अप्रॉक्सीमेट रूरल हाउस होल्ड का करीब करीब 78% है, 78% है, उनको ये हाउस होल्ड को ये फैसिलिटीज़ दे रहा है। अब चूँकि पाँचवा साल है तो लॉन्च कब किया गया होगा? अगस्त 15 2019 को, 15 अगस्त 2019 को प्रधानमंत्री जी ने इसे लॉन्च किया था, जल जीवन मिशन को। ठीक है, हाँ, ये हमने इसके बारे में बात की, एफ एच टी सी यानी कि functional household tap connection to every rural household. Target audience कौन है? सभी गांव के जो हाउस होल्ड हैं वो। ठीक है, ये हमें इस, इसमें पता है तो इतना काफ़ी है। वन नेशन वन लोकेशन, ये वन लोकेशन का कॉन्सेप्ट क्या है इसको समझते हैं। तो सबसे पहले recently ministry of road transport and highway ने अनाउंस किया है दैट ऑल ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, चाहे वो रोडवे हो, चाहे रेलवे हो, चाहे वो एयरवेज हो, चाहे वाटरवेज हो या रोपवेज, इन सबको सिंगल हब एंड टर्मिनल से जोड़ा जाएगा। ठीक है, पूरे देश में सिंगल हब एंड टर्मिनल से इनको जोड़ा जाएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि जब सारी चीज़ें कनेक्टेड होंगी तो जहाँ पे रोडवे पॉसिबल नहीं है वहाँ पे वाटरवेज का इस्तेमाल किया जा सकता है, जहाँ वाटरवेज पॉसिबल नहीं है वहाँ रोडवेज का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इससे क्या होगा कि जो मोबिलिटी है, ट्रांसपोर्टेशन है, वो अपने आप में ज़्यादा एफिशिएंट होगा और उससे समय बचेगा। एंड ये जो टर्मिनल्स बनेंगे जहाँ पे कि, अ, multi, multi, अ, multi mode, multi modal, अ, connectivity या ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ आपस में मिलेंगे, उन टर्मिनल्स में वो वन स्टॉप सोल्यूशन के तौर पर सर्व करेगा और जो कनेक्ट करता है ट्रांसपोर्ट, कैटरिंग करता है 87% पैसेंजर ट्रैफिक को, ठीक, via road in the country. तो ये, अ, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट, इसके अलावा गुड्स ट्रांसपोर्ट, दोनों तरह की ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ को कनेक्ट करेगा। अब इसमें ये जो पायलट, पायलट क्या होता है? पायलट का मतलब ये होता है कि ट्रायल बेसिस पे किसी स्कीम को, किसी प्रोग्राम को लॉन्च करके सरकारें चेक करते हैं कि ये अपने आप में कितना प्रभावी रहेगा जब इसको लागू किया जाएगा। तो इसमें पायलट प्रोजेक्ट कहाँ कहाँ पर हैं? कटरा एंड तिरुपति में। इसके अलावा दो अन्य वाराणसी और नागपुर में national highway logistics management whole, जो कि होली ओन्ड सब्सिडरी है किसकी? एन एच ए आई की। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि national highway logistics management N H L M कैसी किस प्रकार की बॉडी है। तो ये होली ओन्ड सब्सिडरी कंपनी है जो कि एन एच ए आई के अंतर्गत काम करती है।
फाइन, ये दो जगह पायलट प्रोजेक्ट चला रही है चेक करने के लिए, कटरा जम्मू एंड कश्मीर में एंड तिरुपति, ये दोनों जगह इस प्रकार के मल्टी मॉडल टर्मिनल्स डेवलप किए गए हैं और वहाँ पे ट्रायल के लिए काम शुरू है। इसके अलावा दो अन्य कहाँ पे, वाराणसी और नागपुर में भी एनएचएलएम के द्वारा पायलट हब्स चलाए जा रहे हैं, जो कि नेशनल हाईवे लॉजिस्टिक मैनेजमेंट के द्वारा चलाए जा रहे हैं। मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं कि एनएचआई ही चला रहा है, बिकॉज एनएचएआई ही इनकी जो पेरेंट बॉडी है वो एनएचएआई ही है। चलिए, national forensic infrastructure enhancement enhancement scheme, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, माइनर स्कीम है, इसको हम आसानी से इग्नोर कर सकते हैं। नेक्स्ट है about national forensic science university. ये वर्ल्ड का फर्स्ट यूनिवर्सिटी है जो डेडिकेटेड है फॉरेंसिक साइंस को। नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी कहाँ पर? गुजरात फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी के साथ है ये, और उससे जितने भी अलाइड सब्जेक्ट हैं वो ये डील करता है। ये एक यूनिवर्सिटी है जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात के द्वारा लॉन्च किया गया है और 11 फरवरी 2009 से गांधीनगर में ये ऑपरेट करता था। उसी में national forensic science university develop की गई है। चलिए, हाँ, 1 अक्टूबर 2020 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे national university and national forensic science university के तौर पर इसको अप्रूव कर दिया गया है, एलिवेट कर दिया गया, उसका स्टेटस बढ़ा दिया गया है। तो अब इस तरह से national forensic science university national institution of importance यानी कि इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस के तौर पर भी जाना जाएगा। ठीक है, नेशनल इम्पोर्टेंस वाले इंस्टीट्यूट के तौर पर भी इसे जाना जाएगा। हाँ, और मजूली मास्क, कुछ और चीज़ों को, मजूली मास्क जिनमें एक इम्पॉर्टेंट है जिसको जीआई टैग दिया गया है, तो जीआई टैग के रिगार्डिंग थोड़ा लेटेस्ट न्यूज़ पे ध्यान देंगे। जो लास्ट के 2-3 महीने में जीआई टैग दिए गए होंगे वो थोड़े इंपॉर्टेंट हैं। एंड मजूली मास्क, ये मजूली मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग का एग्जाम्पल है जिसको जीआई टैग दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। एंड मजूली मास्क के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखेंगे कि ये river island district Majuli Assam में बिलोंग करता है मजूली, और रूट इसकी हैं असम की डिस्ट्रिक्ट में मजूली आइलैंड से। ओके, ये अपने आप में न्यू वैष्णवाइट ट्रेडिशन के लिए जाना जाता है मजूली आइलैंड, और ये मास्क हैंडमेड होते हैं, हाथ से बनाए जाते हैं, और इनको प्राचीन काल में डेफिसिट कैरेक्टर के तौर पर भावनास एंड थियोरेटिकल परफॉर्मेंस के लिए, इसके अलावा डिवोशनल मैसेजेस के लिए और न्यू वैष्णवाइट लाइफ के लिए यूज़ किया जाता था प्राचीन काल में, ठीक है। मजूली मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग ये अपने आप में पेंटिंग है जो कि सिक्सटीन सेंचुरी के समय किया जाता था। सांची पैट या manuscript made of bark of Sanchi या अगार ट्री, जो कि यूजिंग होममेड इंक, अगार का पौधा होता है जिसको सांची वहाँ असम में बोलते हैं, और ये अगार पॉपुलर है, आयुर्वेदा में पॉपुलर है, और घर से बनाई हुई इंक के माध्यम से अगार के पौधे की छाल पर ये मास्क बनाया जाता था, छाल का इस्तेमाल करते हुए ये मास्क बनाया जाता था। अर्लीस्ट एग्जाम्पल इसके हैं आद्य दशम एंड भगवत पुराण में, जिसके बारे में श्रीमंत शंकर देव इसका जिक्र करते हैं। ये पेंटिंग अहोम किंग से बिलोंग कर के द्वारा पैट्रोनाइज की जाती थी, मतलब वो इसको प्रोटेक्शन देते थे और इसका विकास करने में गवर्नमेंट का सपोर्ट था अहोम रूलर्स के द्वारा। पीएम जनमान, सो ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने इनिशिएट किया है। Information education and communication, information education and communication के फील्ड में पीएम जनमान स्कीम और प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान को प्रधानमंत्री जनमान पीएम जनमान स्कीम कहते हैं। ये अपने आप में बाईस हज़ार जो कि पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप से ज़्यादातर जो लोग बिलोंग करते हैं और उनके लिए, और ख़ास तौर से 200 डिस्ट्रिक्ट्स में इनकी जो रीच है, इनके बेहतरी के लिए, इनके विकास के लिए ये स्कीम डेडिकेटेड है। इसके अलावा प्रधानमंत्री जनजाति गौरव दिवस जो कि तेरह पंद्रह नवंबर 2023 से शुरू हुआ है और कहाँ पर, कुंती डिस्ट्रिक्ट झारखंड से। तो इसके पहले प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया इसे, प्रधानमंत्री जनजातियों के लिए प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री जनजाति गौरव दिवस लॉन्च किया पंद्रह नवंबर 2023 को, कहाँ से, कुंती दिवस, कुंती डिस्ट्रिक्ट झारखंड से। ठीक, चलिए कुछ नेशनल इवेंट्स साथ में हम लोग फोकस करेंगे। सो एक सेकंड, हाँ, नेशनल इवेंट, नेशनल इवेंट में हमारे पास जो सामने जो सबसे पहले है वो है समृद्धि प्रोग्राम। समृद्धि प्रोग्राम, अब समृद्धि प्रोग्राम किसका है, मेटी ने इसको लॉन्च किया है, मेटी की सेक्रेटरी ने लॉन्च किया है। तो ministry of information and technology, इसका मंत्रालय हमें पता होना चाहिए। समृद्धि का फुल फॉर्म क्या है, Startup accelerators of MeitY for product innovation development and growth, इसी को समृद्ध, समृद्ध प्रोग्राम इसको कहा गया। ये अपने आप में मेटी का फ्लैगशिप प्रोग्राम है, ministry of information and technology का, जो कि स्टार्टअप एक्सेलरेशन के फील्ड में फोकस करेगा। अपने आप में ये नेशनल पॉलिसी सॉफ्टवेयर, अ, प्रोडक्ट्स 2019 का पार्ट है। इसके अलावा समृद्ध प्रोग्राम क्या एम करता है, तो ये सपोर्ट करना चाहता है 300 सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट को जो कि स्टार्टअप्स के द्वारा डेवलप किए गए हैं, और इसकी जो टोटल वर्थ हो सकती है वो 99 crore for period of 4 years, 99 crore for period of four, 4 years. ये सब इतना ध्यान से जानना ज़रूरी नहीं है। समृद्धि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए है, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन समृद्ध सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए ministry of information and technology के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। इतना इसमें काफ़ी है। ज़्यादा से ज़्यादा आप ये देख सकते हैं कि डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन और मेटी स्टार्टअप हब के द्वारा ये इम्प्लीमेंट किया जाएगा। MeitY startup hub digital India corporation के द्वारा इसे लागू किया जाएगा। ठीक, लॉन्च कैसे किया तो श्री एस कृष्णन ने, जो कि सेक्रेटरी हैं मेटी के। ठीक है, बस इसमें इससे ज़्यादा नहीं। शिल्प दीदी महोत्सव, सो शिल्प दीदी महोत्सव कहाँ से लॉन्च किया गया है? दिल्ली से, और ये शिल्प दीदी प्रोग्राम का पार्ट है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल को बिलोंग करता है, जिसमें कि अब पायलट प्रोजेक्ट 100 डेज का शुरू किया गया है और ये फीमेल आर्टिसन को फोकस करता है। ठीक है, 72 डिस्ट्रिक्ट्स के ते, में तेईस स्टेट्स के 23 स्टेट्स के 72 डिस्ट्रिक्ट्स में इसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा आने वाले दिनों में। चलो कुछ और, लखपति दीदी सम्मेलन, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लखपति दीदी सम्मेलन स्कीम शुरुआत की है। कहाँ? जलगांव महाराष्ट्र से। नॉट इम्पोर्टेंट, देखो क्यों नहीं इम्पोर्टेंट है, बस नाम इंपॉर्टेंट है, स्टेट इंपॉर्टेंट है बस। क्योंकि महाराष्ट्र ने करीब इस तरह की 35 से 36 स्कीम लॉन्च की हैं, और अगर छोटी मोटी सारी स्कीम बात किया जाए तो पिछले 3 महीनों में महाराष्ट्र ने अकेले एक सौ उनचास स्कीम्स लॉन्च किया है। ठीक है, लाडला भाई, लखपति दीदी, वो सारी लाडला बेटा, लखपति दीदी, इस तरह की कई सारी स्कीम लॉन्च की है। सब इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसका नाम पता होना चाहिए और स्टेट पता होना चाहिए, इतना काफ़ी है। महाराष्ट्र में इलेक्शन है, इसलिए महाराष्ट्र के लिए अपने आप में कॉमन बात है कि इस तरह की बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च की गई हैं। इसके अलावा 8 धम्मा सम्मेलन, आठवां धम्म सम्मेलन कहाँ पर? सो ये इंडिया फाउंडेशन और गुजरात यूनिवर्सिटी कोलैबोरेशन के माध्यम से अहमदाबाद में 23 से 25 अगस्त में इसके वाइस प्रेसिडेंट, अ, जगदीप धनखड़ होंगे, और ये basically cosmology in Dharma and Dhamma subject पे फोकस करता है। काफ़ी है, इससे ज़्यादा इसमें जानने की ज़रूरत नहीं है, इतना कुछ सिग्निफिकेंट इवेंट नहीं है। ठीक, हाँ, पहला कब हुआ था ये ज़रूर ध्यान देना है। तो international ध-, Dharma Dhamma conference first time organise in 2012 in Sanchi Utsav Madhya Pradesh में। ठीक, इतना इससे ज़्यादा इसमें फोकस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नाइन्थ गवर्निंग मीटिंग हुई है किसकी? नीति आयोग की।
कहाँ पर? राष्ट्रपति भवन में, कि उसके कल्चरल सेंटर में, जिसमें चीफ मिनिस्टर, लेफ्टिनेंट गवर्नर्स, 20 स्टेट और 6 यूटीज के पार्टिसिपेट किए थे। इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, ठीक। अब इसमें अगर कुछ खास काम हुआ तो बात करेंगे, जैसे कि इसमें इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली चार्टर को प्रपोज किया गया है, जो कि eco friendly, sorry investor friendly environment develop करने के लिए और हेल्दी कंपटीशन को बूस्ट करने के लिए प्रमोट करेगा, जिससे कि जीडीपी को दो हज़ार, दो हज़ार सैंतालीस तक 30 ट्रिलियन जीडीपी का टारगेट डिसाइड करता है, जो कि अपने आप में बड़ा टारगेट है, ठीक है। 30 ट्रिलियन यूएस डॉलर 2047 तक, ये दो, ये फैक्ट आप याद रख सकते हो, ये काम का है। अब नीति आयोग का स्ट्रक्चर कैसा होता है, कैसे काम करता है, ये सब यहाँ से जानने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, यहाँ हम इसको कोई फोकस नहीं करेंगे, ठीक है, छोड़ो। इसके अलावा reset programme, retired sportsman empowerment training programme बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा ये जान सकते हैं कि इसको मनसुख मांडवीय ने नई दिल्ली से 29 अगस्त को लॉन्च किया गया है। रिटायर्ड स्पोर्ट्समैन एम्पावरमेंट ट्रेनिंग किसके लिए है? तो रिटायर्ड स्पोर्ट, अगर ये इस तरह से लिया जाता है R E S C T reset programme किसके लिए है? तो रिटायर्ड स्पोर्ट्समैन के लिए, इतना आपको पता होना चाहिए। फाइन, और इसमें कुछ भी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। चलो कुछ काम की बातें और देखते हैं। संपूर्ण अभियान कैंपेन, सॉरी संपूर्णता अभियान कैंपेन, संपूर्णता अभियान कैंपेन, कंटेंट क्या है इसका? सो ये अपने आप में विटनेस करता है significant participation from citizen across the country, कुछ भी खास नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है इसमें? Across all 112 aspirational districts in 500 and 500 aspirational blocks, इनके लिए है संपूर्णता अभियान। कब लॉन्च किया गया? तो 4 जुलाई 2014 को। इतना फोकस कर लो। इसमें 3 महीने का कैंपेन है, 4 जुलाई से 30 सितंबर के बीच में। नॉट सो इम्पोर्टेंट, बस ये पता होना चाहिए कि संपूर्णता अभियान किससे रिलेटेड है। तो किससे रिलेटेड है? Aspirational district programme, sorry aspirational districts and blocks से रिलेटेड है। अच्छा, भारत में कितने एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं? 112। कमेंट करके बताओ, क्या तुम्हारा डिस्ट्रिक्ट एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट है क्या? तुम्हारा ब्लॉक एस्पायरेशनल ब्लॉक है क्या? अगर है तो कमेंट करके बताइए, ठीक। Aspirational districts and aspirational blocks के बारे में 500 ब्लॉक्स हैं, 112 डिस्ट्रिक्ट हैं। डिस्ट्रिक्ट का प्रोग्राम जनवरी 2018 में लॉन्च किया गया था। ब्लॉक का प्रोग्राम जनवरी 2023 में प्राइम मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किया गया था। इसमें जो फोकस 5 थीम्स हैं उनको पता होना चाहिए। हेल्थ एंड न्यूट्रिशन दोनों में है, एजुकेशन दोनों में है, एग्री एंड वाटर दोनों में है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे वाटर रिसोर्स है, यहाँ पे एलाइड सर्विसेज है। इस, इस तरह का डिफरेंस नोट करना है। इसके अलावा financial inclusion and skill development है, एंड इसमें भी, इसमें सोशल डेवलपमेंट है और बेसिक इंफ्रा है। Basic infra and social development है, यहाँ पर infra and inclusion in skill development है। ये इतने पे फोकस करेंगे, जो डिफरेंट है उन पे फोकस कर लीजिए, बाकी जो सेम है वो सेम है। आपको क्या ये आपको ये पांचों याद रहने चाहिए?
हाँ, ये आपको पांचों याद रहना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। यही इसका, इसका नुआंस पॉइंट है, इसका बारीक पॉइंट है जो कि आपको पता होना चाहिए। एक और बात, इसमें इक्यासी इंडिकेटर्स हैं, इसमें चालीस इंडिकेटर्स हैं। डिस्ट्रिक्ट में इक्यासी इंडिकेटर्स हैं और ब्लॉक में चालीस इंडिकेटर्स हैं जो कि इसकी रैंकिंग प्रस्तुत करते हैं। चंद्रयान थ्री, चंद्रयान थ्री के बारे में आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट कंट्री है India. India has created and become first country to land on south pole. कहाँ पे साउथ पोल में लैंड, लैंड किया गया? तो sixty nine three seventy three latitude पे लैंड किया गया है, जो कि साउथ पोल रीजन। और जो साउथ लैटिट्यूड है ये तेईस डिग्री तेईस दशमलव three one nine east latitude में पड़ता है, ठीक, ईस्ट लॉन्गिट्यूड में पड़ता है। तो लैटिट्यूड है इसका sixty nine three seven three south and longitude है इसका, लॉन्गिट्यूड है इसका, इसका बत्तीस दशमलव तीन एक नौ, तीन सौ उन्नीस, thirty two point three one nine ये लूनर सरफेस के ईस्ट पार्ट में लैंड किया गया है। तो अगर हमको पता होना चाहिए कि चंद्रयान कहाँ लैंड किया गया, तो साउथ ईस्ट में। चंद्रयान कहाँ लैंड किया है तो हमको पता होना चाहिए साउथ ईस्ट में, ये पता होना चाहिए। लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड एग्जाम में नहीं पूछा जाता, लेकिन इसकी लोकेशन पता होना चाहिए कि साउथ ईस्ट है, ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें विक्रम लैंडर ने टच किया है लूनर साउथ पोल को सिक्स पी एम अगस्त तेईस, अगस्त तेईस दो हज़ार तेईस को, अगस्त twenty three two thousand twenty three को विक्रम लैंडर लूनर के साउथ पोल में पहुंचा। चलिए चंद्रयान थ्री के बारे में थोड़ी सी बातें और समझ सकते हैं। लॉन्च कब हुआ? चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस। किसके द्वारा? इसरो। कहाँ, कहाँ से? सतीश धवन स्पेस सेंटर, शार, श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश से। बजट छह सौ पंद्रह करोड़, नहीं याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, बजट इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा अगस्त फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को लॉन्च हुआ, इंपॉर्टेंट है। इसने अपना कंप्लीट किया lunar orbit mission and successfully Chandrayaan three spacecraft moon के ऑर्बिट में पहुंचा। चलिए national space day, national space day मनाया जाएगा तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को। और लैंडिंग साइट चंद्रयान थ्री का जो नाम दिया गया है वो नाम है शिवशक्ति, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा चंद्रयान टू का लैंड, जो लैंडिंग साइट का नाम पहले से डिसाइड किया गया था वो था तिरंगा पॉइंट, वो भी याद रखना चाहिए। और सरफेस पॉइंट जहाँ पे चंद्रयान वन ने स्ट्राइक किया था सबसे पहले वो है जवाहर पॉइंट, ठीक। स्ट्राइक करने का मतलब ये है कि उसको सबसे पहले देखा गया था। चंद्रयान वन ठीक है, चंद्रयान वन लैंड नहीं किया था, इसलिए याद रखना, चंद्रयान वन स्ट्राइक किया था, मतलब उसने चंद्रमा के किसी पॉइंट को सबसे पहले इमेज किया था, उसको देखा था, जो हमारा मिशन था उसको जवाहर पॉइंट नाम दिया गया। लैंडिंग साइट जो डिसाइड किया गया था चंद्रयान टू के लिए वो तिरंगा पॉइंट था। हमें पता है कि चंद्रयान टू के माध्यम से हम लैंड नहीं कर सके थे, वो फेल्ड हो गया, पार्शियली फेल्ड मिशन था। चंद्रयान थ्री जो कि अपने आप में पूरी तरह सक्सेसफुल मिशन है, उसमें जो हमारा लैंडर लैंड किया विक्रम, वो शिव शक्ति पर लैंड किया। इतनी बातें याद रखना चाहिए। चलिए, तो हमारे लैंडर का क्या नाम था? विक्रम, और रोवर का क्या नाम था? प्रज्ञान। अब ये अपने आप में प्रोपल्सन लैंडर और लैंडर प्रोपल्सन मॉड्यूल और लैंडर मॉड्यूल इसमें थ्री हैं। तो ये विक्रम लैंडर क्या है? ये इसको आप एक ट्रॉली समझो विक्रम को, ठीक है, विक्रम को आप एक ट्रॉली समझो जो कि मून पर लैंड करेगा, ऐसे ये लैंड कर गया, इससे एक व्हीकल निकलेगी छोटी सी। ये व्हीकल जो है इसको आप, ये इसमें चल सकते हैं चंद्रयान के सफ़र सरफेस में मूव कर सकते हैं। इसका नाम है प्रज्ञान रोवर। रोवर मतलब रो ट्रॉली, ट्रॉली जैसे चल सकता है ना कहीं पे, या व्हीकल जो कहीं पर ट्रैवल कर सकता है उसे रोविंग कहते हैं। तो इसीलिए प्रज्ञान जो है वो रोवर है। तो हमारा लैंडर और रोवर हमको नाम पता होना चाहिए, इनके ये पता होना चाहिए इनके काम क्या हैं। तो रोवर सैंपल कलेक्ट कर सकता है चंद्रयान के सरफेस से और उस सैंपल को वापस भेजा जा सकता है इंडिया में, ये इसकी खूबी है। बट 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 अभी जो हमारा रोवर है ये सैंपल लेके इंडिया नहीं आएगा, ये उन सैंपल्स की इमेजेस भेजेगा उन लोकेशंस पे जो उसका डेटा है, कहाँ पे कौन से मिनरल हैं, कहाँ पे क्या प्रॉपर्टी है, कहाँ पे वाटर के, ए, वाटर के ए, अपने आप में एविडेंस मिलते हैं, या कोई भी गैस, कोई, कोई मेटल, कोई स्टोन, एनीथिंग जिसका भी कोई अपने आप में साइंटिफिक प्रूफ होगा, वो प्रज्ञान भारत में भेज सकता है। ये खास बात है इसकी, ठीक है, वो यहाँ लेके नहीं आएगी, हमें पता होना चाहिए। चलिए, इसके अलावा इसमें स्पेक्ट्रोपोलरीमीटर एक सैटेलाइट है जो कि habitable planetary earth shape payload के साथ है, और ये काम क्या, क्या करेगा, ये लूनर ऑर्बिट में, लूनर ऑर्बिट में ऑर्बिट करेगा, चंद्रमा के चारों ओर घूमेगा, ठीक है, स्पेक्ट्रोमीटर। उससे क्या होगा, हमें चंद्रमा की मून की इमेजेस मिलती रहेंगी। इसमें कौन-कौन से पेलोड हैं, इंपॉर्टेंट पेलोड का नाम हमें पता होना चाहिए। तो इसमें आ, एक लैंगम्यूर प्रोब है, यानी कि जांच करने के लिए एक इक्विपमेंट लगा हुआ है जिसका नाम है रंभा। अब रंभा क्या है? रंभा है एक <clears throat> चंद्रमा के सरफेस पे प्लाज्मा को मेजर करने के लिए आयंस को मेजर रीड करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को रीड, रीड करेगा, उसकी डेंसिटी, उसमें चेंजेस जो समय के साथ होते हैं उसको मेजर करने के लिए एक प्रोबिंग इंस्ट्रूमेंट है, एक जांच करने वाला इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम है रंभा। इसके अलावा चेस्ट, चेस्ट क्या है? तो जैसे नाम से पता चलता है कि चंद्र, मून, चंद, चंद्रा सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट है, मतलब ये च-, चंद्रमा के सरफेस का टेम्परेचर जो उसकी थर्मल प्रॉपर्टी है उसको मेजर करने के लिए चेस्ट है। ठीक, तो चेस्ट हो गया टेम्परेचर को मेजर करने के लिए, थर्मल प्रॉपर्टी को मेजर करने के लिए, और लैंडर पेलोड में रंभा नामक जो पेलोड है वो लैंगम्यूर प्रोब के लिए है, जो कि अपने आप में आयंस एंड इलेक्ट्रॉन्स या सरफेस प्लाज्मा को मेजर कर सकता है। इसके अलावा इल्सा इसमें है, I L S A. तो ये लूनर सिस्मिक एक्टिविटी को, लूनर में कौन-कौन से सिस्मिक एक्टिविटी है उनको मेजर करने के लिए I L S A है। इसके अलावा जो रोवर में हमारे पेलोड हैं, यानी कि प्रज्ञान में जो हमारे पे-, पेलोड हैं वो क्या क्या हैं, तो उसमें ए पी एक्स एस है और लिप्स है, एल आई बी एस। तो ए पी एक्स एस क्या है, ये अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर है। तो ये बे-, basically magnesium, aluminium, silicon, potassium, calcium, titanium, ferrous, इन सभी को लूनर सरफेस में रीड करेगा और वहाँ की जो रॉक प्रोफाइल है उसका। ठीक, लिप्स क्या है, लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप है, जो कि अपने आप में केमिकल कंपोजिशन और, और इन्फर मिनरलोलॉजिक, इन्फर मिनरलोलॉजिकल कंपोजिशन, मतलब मिनरल्स का कंपोजिशन चंद्रमा के सरफेस में कैसा है, केमिकल कंपोजिशन कैसा है, उनको रीड करने के लिए हमारा लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप वहाँ पे होगा। And the next is travel for life best tourism village award. अच्छा, इससे पहले एक और बात, जस्ट इमीडिएटली नोटिफिकेशन आ चुका है कि UPPCS का exam seven and eight, seven and eight दिसंबर को होगा। ठीक है, सात और आठ दिसंबर को UPPCS का एग्ज़ाम सात और आठ दिसंबर को होगा, इसलिए आप लोग तैयारी करो। एक मिनट थोड़ी चर्चा कर लेते हैं इस पर। सात और आठ दिसंबर को <clears throat> हालांकि, अ, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन ने ऑफिशियली ये लिखा है कि दिसंबर में ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे। ठीक है, दिसंबर में एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे, मतलब ये कि सत्ताईस अक्टूबर वाली डेट अब नहीं होगी, ये एग्ज़ाम इस तारीख को तो नहीं होगा, ये स्पष्ट हो गया। दिसंबर में सात और आठ दिसंबर की चर्चा बराबर चल रही है। देखो, अभी भी पीएससी सात और आठ पे पूरी तरह सीरियसली विचार कर रहा है, लेकिन इस बात की संभावना है कि अगर एक दिन में एग्ज़ाम कराया जा सकेगा तो ये एग्ज़ाम फाइनली आठ ता-, आठ तारीख को यानी कि एट दिसंबर को होगा। तो पूरा सब्जेक्ट मैटर ये है, अ, आप लोग तैयारी जारी रखो। मान के चलो कि दिसंबर के पहले सप्ताह में एग्ज़ाम होगा, सात या आठ को होगा या केवल आठ को होगा, ये अलग-अलग बच्चों के लिए अलग-अलग हो सकता है। इसके लिए आपको फर्दर नोटिफिकेशन का थोड़ा सा और वेट करना है। ठीक है, चलिए, नोटिफिकेशन चूँकि आ गया है कि 27 अक्टूबर को नहीं होगा तो आपके लिए पर्याप्त समय है। हम लोग जल्दी जल्दी ये सब सारी चीज़ें कवर करेंगे और आप लोग अपना करंट अफेयर्स तैयार रखो। इसमें सितंबर तक का करंट अफेयर्स आई दृष्टि कवर कर रही है, अक्टूबर का करंट अफेयर्स और नवंबर का तो 15 नवंबर तक हम लोग कवर कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। अक्टूबर और 15 नवंबर तक के करंट अफेयर्स के लिए थोड़ा सा वेट करेंगे। इस मैगजीन को कवर कर, करने के बाद हम लोग उसे आगे भी करेंगे, ठीक है। चलिए, ट्रैवल फॉर लाइफ, ये विलेज टूरिज्म के लिए फोकस्ड है, बस इतना आपको जानना है, इससे ज़्यादा नहीं जानना। इसमें सब कुछ नहीं जानना है, ये जानना है कि विलेज टूरिज्म पे फोकस करता है ट्रैवल फॉर लाइफ अवार्ड, ठीक, विलेज टूरिज्म से फोकस करता है। और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म इसे होस्ट कर, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने इसे होस्ट किया है, ठीक। और ये फोर्टी सिक्स्थ यानी कि छियालीसवां Pacific Asia travel association travel mart 2023 ने सिटी न्यू दिल्ली में इसे होस्ट किया सबसे पहले, सॉरी इंडिया में ये सबसे पहले होस्ट किया जा रहा है। इस तरह, इस तरह से आप समझ सकते हैं इसे। Forty six Pacific Asia travel association PATA travel mart 2023 के द्वारा में, ठीक। प्रीवियसली इसे वर्ल्ड टूरिज्म डे यानी कि 27 सितंबर को मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म ने ग्लोबल मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म ने अनाउंस किया एंड लॉन्च किया है ट्रैवल फॉर लाइफ स्कीम को, ट्रैवल फॉर लाइफ अवार्ड को। And global launch for travel for life was done on Bharat Mandapam, जहाँ पे जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई थी वहाँ पर। चलो, इसमें बहुत ज़्यादा और ध्यान नहीं देना है, काम की चीज़ और क्या है इसमें। चलो, गोल्ड अवार्ड ही कौन है? तो गोल्ड अवार्ड इसमें मिला है विलेज, विलेज लेवल पे चूँकि अवार्ड दिया जाता है तो दावर जम्मू एंड कश्मीर में, सारमोली उत्तराखंड में, मिजोरम में रीक, मिजोरम में रीक एंड कथालौर केरला और मध्य प्रदेश में मांडला, इनको ये गोल्ड अवार्ड पांच को दिया गया है। ये पांचों नाम, पांचों गांवों के नाम आप याद रखना, स्टेट एग्जाम्स के लिए ये अच्छे और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। चलिए, India first regional rapid transit system कहाँ पे शुरू किया गया? तो दिल्ली, गाजियाबाद, मेरठ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है। दिल्ली, गाजियाबाद, मेरठ, ये अपने आप में 17 किलोमीटर का पूरा कॉरिडोर है और ये Sahibabad rapid X station Ghaziabad से यूपी तक पूरा कवर करेगा, ये यूपी के मेरठ तक ये पूरा कवर करेगा। इसके अलावा फाउंडेशन स्टोन इसका 8 मार्च को नहीं इंपॉर्टेंट है। स्पेशल इसमें है फर्स्ट रैपिड रेल सिस्टम है आर आर टी एस एंड 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेगी, काफ़ी तेज़ है, शताब्दी से तेज़ या उसके बराबर कह सकते हैं। इसके अलावा इसमें फ्लैग ऑफ किया गया है Namo Bharat rapid X train connecting Sahibabad Delhi depot, marketing launch regional rapid transit system. Prime minister ने इसमें पर्सनली ट्रैवल भी किया है, ठीक है, इन रीजनल रैपिड ट्रेन जिसका नाम है नमो भारत, ठीक।
उन्होंने इस पर नवम भारत पर ट्रैवल भी किया है। होयसल टेम्पल, होयसल टेम्पल को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में जगह मिली है कर्नाटका के होयसल टेम्पल को, और ये अपने आप में बयालीसवां होगा। आप लोग कंफर्म करके बताओ क्या ये फोर्टी सेकेंड है, ठीक, क्या ये फोर्टी सेकेंड है, आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि इससे पहले शांति निकेतन को जो दिया गया था वो फोर्टी फर्स्ट था। शांति निकेतन रविंद्रनाथ टैगोर वाला वेस्ट बंगाल में, और इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज की लिस्ट में दिया गया था, तब ये फोर्टी फर्स्ट था। होयसल टेम्पल ये बारह और तेरहवीं सेंचुरी का है। बेलूर, हलेबिड और सोमनाथपुर में बिलोंग करता है। इसके अलावा ये नागर स्टाइल का है, इसमें बेसर स्टाइल के एलिमेंट नहीं है क्या? नो, इसमें है। द्रविडियन स्टाइल और नागर स्टाइल दोनों की ब्लेंडिंग है इसमें, ठीक। ये टेम-, टेम्पल क्या क्या इंक्लूड करता है ये आपको आर्ट एंड कल्चर की दृष्टि से पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये है चेन्ना केशव टेम्पल बेलूर, जिसको कि होयसल किंग विष्णुवर्धन ने 1116 ईडी में बनाया था। इसके अलावा होयसलेश्वरा टेम्पल इसमें हॉलीवुड, हॉलीवुड में है, वो भी इसमें इंक्लूडेड है। और केशव टेम्पल सोमनाथपुर का वो भी इसमें इंक्लूडेड है, जो कि लॉर्ड कृष्णा पर डिवोटेड है। और ये अपने आप में थ्री फॉर्म्स, मतलब जनार्दन, केशव और विष्णु गोपाल, तीनों फॉर्म को डेडिकेट करता है। तो ये तीनों आर्किटेक्चर मिलाकर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बयालीसवीं इंपॉर्टेंट हेरिटेज साइट में लिस्टेड हो चुके हैं। चलिए आगे बढ़ें, उससे पहले आप लोगों को मैं सूचना देना चाहूँगा कि आप अगर अपनी UPPSC यानी कि UPPCS या BPSC Prelims की तैयारी को एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लेवल पे ले जाना चाहते हो तो आपको अभी, चूँकि अब तो दिसंबर की डेट आ गई है, मान के चलो 8 दिसंबर को ये एग्ज़ाम होने जा रहा है, ठीक है, तो आपको, आपको UPPCS 8 दिसंबर में और बिहार पीसीएस उससे एक हफ्ते बाद हो सकता है, 19 नवंबर की डेट की पोस्टपोन होने के पूरे चांसेस हैं। तो आपको, आपको सबसे कॉम्प्रिहेंसिव या ये कहें कि एनसीईआरटी बेस्ड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करते हुए, कॉन्सेप्ट्स को कवर करते हुए ये Test Series ऑफर की जाती है, जिसमें है पूरे 15 पेपर्स और हर पेपर में 150 क्वेश्चंस होंगे जो कि एनसीईआरटी इन स्टैंडर्ड बुक से लिए गए हैं। इसके अलावा इसमें करंट अफेयर्स कवर होगा, साइंस कवर होगा, स्टेट स्पेशल क्वेश्चंस कवर होंगे। पूरे 15 पेपर हैं। और इन 15 पेपर का डिज़ाइन क्या है, इसमें डिज़ाइन कुछ इस प्रकार है कि 7 पेपर्स हैं सब्जेक्ट वाइज, ये सब्जेक्ट वाइज हैं, और 8 पेपर्स हैं फुल लेंथ।
आठ पेपर है फुल लेंथ। इसके अलावा UPPCS के लिए एक एडिशनल ऑफर है। UPPCS के लिए एडिशनल ऑफर ये है कि सी सैट के ये तीन पेपर्स, यानी कि पूरे साढ़े चार, पूरे तीन सौ क्वेश्चन, इसमें सौ क्वेश्चन होते हैं पर पेपर में, पर पेपर में तीन सौ क्वेश्चन, ये सभी बच्चों को पूरी तरह से फ्री दिए जाएँगे। ऑल द एस्पायरेंट, आपने कोई कोर्स हमारा लिया नहीं लिया उससे कोई मतलब नहीं। मीडियम हिंदी और इंग्लिश में ये पेपर अलग-अलग उपलब्ध होंगे। सभी बच्चे अपनी तैयारी के लिए सी सैट के papers freely the conceptual classes नाम के ऐप पे पा सकते हैं। कहाँ पर? दी कॉन्सेप्चुअल क्लासेस, ये ऐप आपको प्ले स्टोर में मिलेगा। अपना फ़ोन नंबर और ईमेल से रजिस्टर करना और टेस्ट लगाना शुरू कर देना, ठीक है ना। ये सारे टेस्ट अवेलेबल हैं, सिर्फ जीएस के अभी कुछ टेस्ट आने बाकी हैं फुल लेंथ वाले, वो भी आना शुरू हो जाएँगे जल्दी। यूपी और बिहार पीसीएस के सभी अभ्यर्थियों ध्यान दो, जल्दी से Test Series ज्वाइन करो, इधर उधर अपना टाइम बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक। चलिए बात करते हैं स्वच्छ वायु सर्वेक्षण की। तो रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस हैं, तो इससे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको कवर करेंगे। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 का अवार्ड दिया गया है और ये अवार्ड दिया गया है सितंबर सेवन को, international day of clean air for blue skies, इस, इसी को स्वच्छ वायु दिवस भी घोषित किया गया है। सात सितंबर को, सात सितंबर 2024 को स्वच्छ वायु दिवस भी घोषित किया गया है। ये कहाँ पे ऑब्जर्व किया गया? तो ये जयपुर में ऑब्जर्व किया गया, ministry of environment forest and climate change के द्वारा। इसमें रिकॉग्निशन क्या है? National mission for clean air के द्वारा इसे रिकॉग्नाइज किया गया। एंड ये हर सितंबर को, हर सात तारीख के सितंबर को ये, ये दिन सेलिब्रेट किया जाएगा, ठीक। और ये दिन डिक्लेयर किया गया है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा इन 2019। 2019 में इसे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा भी रिकॉग्नाइज किया गया है। इसमें, इसमें एक फैक्ट देखते हैं जो हमारे काम के हैं। देखो, कैटेगरी वन में दस लाख से अधिक पॉपुलेशन वाले हैं, कैटेगरी टू में तीन से दस लाख वाले हैं, कैटेगरी थ्री में तीन लाख की पॉपुलेशन वाले सिटीज़ इन्वॉल्व हैं, जिसमें कैटेगरी वन में नंबर एक स्थान है सूरत को, बस ये याद रखना है। नहीं नहीं, यूपी का भी एक स्थान है आगरा। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में यूपी का आगरा है नंबर तीन पर, ये याद रखना है। जबलपुर नंबर दो पर, तो नंबर एक पर सूरत, नंबर तीन पे आगरा, यूपी पीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट है। और मध्यम कैटेगरी में यानी कि पॉपुलेशन तीन से दस लाख वाले में फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश का पहला स्थान पर है, बहुत इंपॉर्टेंट बिकॉज ये यूपी का है। और नंबर तीन पर झांसी है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज झांसी भी यूपी में है। यूपी पीसीएस के लिए ये दोनों, ये सभी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एंड रायबरेली, राहुल गांधी वाला रायबरेली, ये अपने आप में है कैटेगरी थ्री में, यानी कि तीन लाख से कम पॉपुलेशन वाले स्थान में इसका पहला स्थान है, ठीक है। बस इत, इतना याद रखना, इससे ज़्यादा नहीं याद रखना। चलिए यहाँ पे कुछ भी हमारे काम का नहीं है, इनको छोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे। फाइन, यहाँ पे और कुछ भी नहीं, छोड़ो। नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क 2024, उसके हिसाब से इंडिया की रैंकिंग आ गई है। पहला स्थान मिला है Indian Institute of Technology Madras को, ठीक। दूसरा स्थान है बेंगलुरु को, तीसरा स्थान है आईआईटी बॉम्बे को, और चौथा स्थान है न्यू दिल्ली की आईआईटी को, और कानपुर के आईआईटी को नंबर पाँच है। तो नंबर एक, नंबर एक पर कौन है ये हमें पता होना चाहिए। So it is Madras, IIT Madras. Universities में टॉप पे कौन है? तो यूनिवर्सिटीज़ में टॉप पर है IAS Bengaluru, Indian Institute of Science Bengaluru number एक पर है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी यानी कि जेएनयू दिल्ली का नंबर दो पर है। जामिया नंबर तीन पर है, बीएचयू नंबर चार पर है। इतना काफ़ी है। State public university top three state public universities में अन्ना यूनिवर्सिटी चेन्नई का नंबर एक पर है, जो जादवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता का नंबर दो पर है, पुणे की सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी नंबर तीन पर है। आपको याद रखना है अन्ना यूनिवर्सिटी ऑफ चेन्नई, ठीक है। सो अच्छा, इसमें हम कुछ और बातें देख सकते हैं। कॉलेज में नंबर एक पर है हिंदू कॉलेज, ये डीयू का एफिलिएटेड कॉलेज है, और मिरांडा हाउस डीयू का एफिलिएटेड कॉलेज जो कि पिछले साल नंबर एक पर था, इस साल वो नंबर दो पर आ गया है, और डीयू का ही सेंट स्टीफन नंबर तीन पर है, ठीक है। तो हिंदू कॉलेज को याद रखेंगे, हिंदू कॉलेज है नंबर एक पर। बस इसमें ज़्यादा भाषणबाजी नहीं फोकस करना है। हम नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे S D G India index 2023 के बारे में टू ई पर। सो टू डी यहाँ पे समाप्त होता है, लेक्चर नंबर टू डी यहाँ पे समाप्त होता है। हाँ, दी कॉन्सेप्चुअल क्लासेस के ऐप पे जाकर UPPCS और बिहार पीसीएस के लिए Test Series ज्वाइन करो। एनसीईआरटी बेस्ड सबसे बढ़िया सटीक क्वेश्चन है, ठीक है। Thank you so much and have a nice time.